हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी हरे लहसुन से और अंडे से बनने वाली इस ठंडियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशन से भरपूर बहुत नई रेसिपी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। सबसे पहले हम हरा लहसुन लेंगे, जो स्प्रिंग अनियन जैसा होता है, मार्केट में बहुत आसानी से मिलता है। अगर मार्केट में ना मिले इसे घर में भी हम आसानी से उगा सकते हैं। इसके जो पीछे के जो पीले पत्ते होते हैं वो निकाल लेंगे और सामने का डंठल निकाल के कट करके साइड में रख देंगे। एक स्प्रिंग अनियन लेंगे, इसे भी इसी तरह से जो है तो सामने का डंठल काट के पीछे के जो सड़े गले पत्ते वो निकाल लेंगे और कट करके साइड में रख देंगे। इसकी कुछ तैयारियां, जैसे तीन जो है तो अंडे को हमने तोड़ लेना है, चार बॉयल एग लेना है, सारे मसाले और ये मैं आगे आपको बताऊंगी क्या-क्या डालना है। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें फोर टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, ज़ीरे को थोड़ा सा ऑयल में चटकने देंगे। अब इसमें मीडियम साइज़ के दो अनियन लेंगे। तो हमने जो ग्रीन अनियन लिए वो अलग लेना है और ये वाली अनियन जो है तो मीडियम साइज़ के दो को हमने छोटा छोटा जो है तो चॉप कर लेना है, फिर यूज़ करना है। और फिर इसे अच्छी तरह से ब्राउन होने तक के फ्राई करना है, नहीं तो ये जो है तो हमारी रेसिपी में अनियन कच्ची रह जाएंगी। यहाँ पे देखिए कितनी बढ़िया तरीके से ब्राउन हो चुके हैं। अब यहाँ पर जो है तो ग्रीन लहसुन और ग्रीन अनियन को हमने इस तरह से चॉप कर लिया है, वो इसमें डालेंगे। चार से पाँच हरी मिर्च को चॉप किया है, वो भी इसमें हम डाल देंगे। अब इसे जो है तो अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे और पकने देंगे, ताकि इसमें जो है तो बहुत ही बढ़िया हमारा लहसुन का एक अरोमा और टेस्ट आ जाए। ग्रीन लहसुन जो होता है ना तो हमारे शरीर के लिए ठंडियों में बहुत अच्छा होता है, तो हमें ज़रूर अपने रेगुलर डाइट में इसे यूज़ करना चाहिए। इसमें हम हाफ टी स्पून जो है तो नमक डालेंगे। नमक कम या ज़्यादा कर सकते हो आपके स्वाद के अनुसार। अब इसे बहुत ज़्यादा पकने नहीं देना, ओवर कुक हमें नहीं करना है, बस इतना ही हमें पकने देना है, दो से तीन मिनट। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद में भी इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो हल्दी पाउडर भी सर्दियों में हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है और साथ में ग्रीन लहसुन तो है, यकीन मानिए ये रेसिपी जो है तो सर्दियों में खाने में हमें बहुत बेनी-, बेनिफिट देंगी। अब इसमें धनिया पत्ता डालेंगे टू टेबल स्पून, फिर से इसे मिक्स करेंगे। तो सर्दियों में अगर आपने इस एक बार इस तरह से गीला लहसुन और अंडे की सब्ज़ी बना लिया ना, हर एक दिन के आड़ आपके यहाँ इसी की फरमाइश होंगी और खाना भी बहुत अच्छा है इसे। यहाँ पर चार, अ, जो है तो बॉयल एग हमने लिया और इसे कद्दूकस कर लिया। कद्दूकस करने के बाद में जो है तो बॉयल एग इसमें हम डाल देंगे। टुकड़े कर कर नहीं डालना, हमें कद्दूकस कर कर ही बॉयल एग यूज़ करना है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और सर्द-, सर्दियों में जो है तो एग खाना भी बहुत ही अच्छा होता है, आपको पता है हमारे शरीर के लिए। अब इसमें हमने चार जो है तो बॉयल एग को कद्दूकस करके डाला है। तीन जो एग है इसे हम इसी तरह से ऊपर से तोड़ कर ले लेंगे एक कटोरी में और वो डालेंगे।
डालने के बाद पाँच मिनट इसमें इसी तरह से अंडे को रहने देना है, बिल्कुल टच नहीं करना। ऊपर से इस पर थोड़ा सा जो है तो धनिया पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बिल्कुल भी इसे टच नहीं करना। अब पाँच मिनट हो चुका था तो इसमें हमें हल्का सा इस तरह से टच करना था। पाँच पाँच मिनट के गैप से जो है तो इसे हम नीचे ऊपर करेंगे और गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे, एकदम फुल नहीं रखेंगे, वरना जो ये अंडे की सब्ज़ी नीचे से जो है तो ख़राब हो जाएँगी या जल जाएँगी। फिर से पाँच मिनट हो चुके थे, पाँच मिनट के बाद से फिर से इसे नीचे ऊपर हम इस तरह से करेंगे। इस तरह से पाँच पाँच मिनट के बाद में हमें स्पैचुला से इसे हल्के हाथों से मिक्स करना है, ताकि जो है तो अंडे के इसमें थोड़े थोड़े चंक्स हो जाए और टुकड़े हो जाए। यकीन मानिए बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ पर हमने तीन बार इसी तरह से मिक्स किया। अब बढ़िया तरीके से हमारी जो है तो अंडे की लहसुन वाली सब्ज़ी रेडी है। अब जो है तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस सब्ज़ी को मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में इसे ढक देंगे और ढक के जो है तो इसे साइड में रख देंगे। अब एक और ऐसी चटनी बताऊंगी जो बहुत ज़्यादा चटाकेदार है और सर्दियों में खाना बहुत अच्छा लगता है। तो हमने लिया है एक बोल और इसमें लिए दो कवीट। यहाँ पर तो कवीट ही कहा जाता है इसे, आपके यहाँ क्या कहा जाता है वो नहीं पता, लेकिन कवीट को इस तरह से हम तोड़ लेंगे। तो हमने पके हुए कवीट लिए, कच्चे कवीट नहीं लेना। पके हुए कवीट की जो चटनी है बहुत ज़बरदस्त बनती है और जो एक रोटी खाता होगा ना तो इस चटनी के साथ में चार रोटियां खाएगा, इतनी स्वादिष्ट ये चटनी बनकर रेडी होती है। दोनों पके हुए कवीट को हम इस तरह से निकाल लेना है, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे, आठ से दस कलियाँ लहसुन की डालेंगे, टू टेबलस्पून धनिया पत्ता डालेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। ये जो कवीट रहता है ये थोड़ा खट्टा मीठा रहता है, इसमें टू टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। अब जो छन्नी बत्ता होता है ना, जिसे खलबत्ता कहते हैं, उसका जो बत्ता होता है तो उससे जो है तो इसे पूरी चटनी को जो है तो इसमें ही हम ठेच लेंगे, जैसे ठेचा बनाते हैं ना हम खलबत्ते में डाल के उस तरह से। लेकिन जो इसका खलबत्ता जो बत्ता है नीचे का, तो ये इससे तो हो जाती है, लेकिन नीचे का जो जिसे खलबत्ता कहते हैं ना, तो वो छोटा था, तो हम इसी में जो है तो इसे अच्छी तरह से ठेच लेंगे। तो इस तरह का जाड़ा मोटा हमें करना है एंड थोड़ा सा मोटा मोटा करना है, जैसे ठेचा करते हैं ना उसी तरह का, और चख लेना है इसमें नमक वगैरह बरोबर है या नहीं। तो हमारी चटनी रेडी है। सर्विंग डिश लेंगे, गर्मा गर्म हमारे अंडे की और लहसुन की सब्ज़ी, साथ में bajare ki roti और देसी घी और साथ में ये चटनी। इसका अगर आपने एक बाइट एक बार खा लिया ना तो पूरी ज़िंदगी आप इसका टेस्ट नहीं भूलोगे और हर हमेशा सर्दियों में आपके घर पे ये फेवरेट माना जाएगा। इतना ज़बरदस्त जो है तो इसकी रेसिपी बनकर रेडी होती है। तो I hope guys आपको ये ज़बरदस्त सी रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी मिलते हैं, तब तक के लिए take care, bye bye and अल्लाह हाफिज़।